हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, दीपावली के पावन पर्व पर माँ लक्ष्मी जी का विशेष तौर पर पूजा किया जाता है। ऐसे में माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए हम अनेक प्रकार की पूजा विधियां करते हैं। मित्रों, दीपावली के दौरान अनजाने में कुछ ऐसी गलतियां हमसे हो जाती हैं जिनसे कि माँ लक्ष्मी रूठ कर हमारे घर से चली जाती हैं। आपको इस दिवाली विशेष तौर पर इस वाली गलती को नहीं करना चाहिए। आपको इस वीडियो में विशेष तौर पर आपके गलतियों के बारे में मैं बताऊंगा, जो कि आपको खास तौर पर दीपावली में भूल कर भी जाने अनजाने में नहीं करना चाहिए। आपको बताएंगे कि आप जो है इस दिवाली कौन से सरल से उपाय कर कर माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न कर सकते हैं और उनको अपने घर में वास करवा सकते हैं। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि दीपावली के दौरान आपसे भूलवश कौन सी गलतियां हो जाती है जो कि आपको नहीं करना चाहिए। मित्रों, दीपावली का पावन पर्व प्रतिवर्ष कार्तिक कृष्ण पक्ष अमावस्या को मनाया जाता है। इस बार पावन पर्व जो है वो 27 अक्टूबर की रात को है। आपको बताना चाहेंगे कि लक्ष्मी जी को मनाने के लिए हम कई प्रकार की पूजा विधियां करते हैं। आइए जानते हैं दीपावली के इस पावन पर्व पर हमें कौन-कौन से काम नहीं करने चाहिए। आपको बताना चाहेंगे कि फूलों का तोड़ना। सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि दीपावली के दिन maa laxmi ki puja के लिए स्नान किए हुए फूल आपको बिना स्नान किए नहीं तोड़ने चाहिए। ऐसा करने से माता लक्ष्मी आपसे रूठ सकती हैं। अतः स्नान करने के पश्चात स्वच्छ धुले वस्त्र पहनकर ही फूल पत्तियों को तोड़ें और उन्हें माता लक्ष्मी को अर्पित करें। ऐसे में माँ लक्ष्मी आपसे खुश रहती है, प्रसन्न होती है। अगर आप बिना स्नान किए फूलों को तोड़ते हो या उनको हाथ लगाते हो तो माँ लक्ष्मी आपसे नाराज हो जाती हैं। आपको बताना चाहेंगे कि दीपावली पर लक्ष्मी पूजन में ताजे फूलों का प्रयोग आपको अवश्य ही करना चाहिए। ऐसे में माँ लक्ष्मी को बासी फूल या घर के फ्रिज में रखे किसी भी फूल का जो है आपको अर्पित नहीं करना चाहिए। अगर आप बासी रखे फूलों को अर्पित करोगे तो माँ लक्ष्मी आपसे रूठने में एक भी परसेंट कसर नहीं करेंगी। आपको बताना चाहेंगे कि दीपावली के पांच दिवसीय त्योहार में हर किसी को बजट जो है वो गड़बड़ा सकता है। ऐसे समय में अपने मन को शांत रखकर त्योहारों की खुशियों का इजहार करें। इस दिन किसी से भी झगड़ा ना करें। आपको अपने घर पे तनाव मुक्त रखना है, शांत वातावरण रखना है। माँ लक्ष्मी पृथ्वी पर भ्रमण करती हैं और वे अपने वास करने का स्थान मनुष्य के घरों में ढूंढती हैं। ऐसे में अगर आप गृह क्लेश करोगे, झगड़ा करोगे तो माँ लक्ष्मी आपके घर कभी भी वास नहीं करने वाली। आपको बताना चाहेंगे कि दीपावली पर लक्ष्मी पूजन के साथ साथ घर के बुजुर्गों का आशीर्वाद लेना अति आवश्यक होता है। अतः इस दिन जाने अनजाने में भी किसी बुजुर्ग का अपमान ना कर बैठे। ऐसे में माँ लक्ष्मी आपसे रूठ कर चली जाती हैं। अतः आप विशेष तौर पर ध्यान रखें कि किसी भी बुजुर्ग का आप आज के दिन अपमान न करें। माना जाता है कि दीपावली की रात घर में माँ लक्ष्मी जी का आगमन होता है। ऐसे में माँ लक्ष्मी जी की कृपा पाने के लिए हमें दीपावली की रात सोना नहीं चाहिए, बल्कि रात्रि जागरण करके माँ लक्ष्मी की स्तुति करना चाहिए। वह लक्ष्मी पाठ, मंत्र, लक्ष्मी सूत आदि का पाठ एवं जाप करना चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। दीपावली के दिन भूलकर भी अपनी भार्या यानी पत्नी या किसी अन्य स्त्री के साथ सहवास ना करें और न ही किसी प्रकार की कोई आपको भावना प्रकट करनी है। आपको बताना चाहेंगे कि दीपावली पर उपहार लेन देन का चलन है, अतः इस दिन किसी को भी भेंट देते समय भेदभाव आपको नहीं करना है। अगर आप भेंट देते समय मन में अच्छे भाव नहीं रखेंगे तो माँ लक्ष्मी आपसे रूठ जाएंगी और फिर आप माँ लक्ष्मी के कोप भाजन से बच नहीं पाओगे। आपके घर माँ लक्ष्मी फिर कभी भी नहीं आएंगी। आपको बताना चाहेंगे कि नशाखोरों से जो भी नशा करते हैं उनको दीपावली के खास त्योहार पर अपनी नशा को त्याग देनी चाहिए, क्योंकि माँ लक्ष्मी को नशाखोर बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अतः आप दीपावली के दौरान किसी भी प्रकार का नशा ना करें। आपको बताना चाहेंगे कि दीपावली पर अपने द्वार पर आए व्यक्ति को खाली हाथ न जाने दें, फिर चाहे वो भिखारी हो या कोई अन्य मांगने वाला, उसको अपनी सामर्थ्य के अनुसार कुछ न कुछ अवश्य दे दें, जिनसे कि उनका खुशी बरकरार रहे। मित्रों, ये सरल से गलतियों को कर कर आप जो है आने वाले दिनों को काफी दुखमय बना लेते हो।
ऐसे में इस दिवाली आपको इस इन सभी गलतियों में से कोई भी नहीं करना चाहिए। आप जो है अपने जीवन को सरल और सुखमय बनाने के लिए इस दिवाली इन सभी गलतियों में से कुछ भी ना करें। कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपकी सभी मनोकामना पूर्ति हो, माँ लक्ष्मी आपके घर वास करे। जय माँ विंध्यवासिनी।